चूहा और हाथी। ज्ञान देवी नाम का एक अरण्य था। उस अरण्य में कई प्रकार के जानवर साथ मिलकर शांति से अपना जीवन यापन कर रहे थे। उनमें एक हाथी भी था, जो बड़ा ही बलवान था। वो हाथी जंगल के अन्य विशाल जानवरों के साथ मिलकर घुमा करता था। उस हाथी को देखकर एक चूहा बड़ा ही हर्षित हो उठता था।
अरे वाह, ये हाथी कितना बलाढ्य और सुंदर है। अगर दोस्ती करो तो इस हाथी से करो। इसके साथ जंगल में घूमकर बहुत सारी बातें जान सकता हूँ।
ऐसे मन ही मन सोचा करता। जब भी मौका मिलता, उस हाथी से बात बढ़ाने की, घुल मिलने की कोशिश किया करता। एक दिन चूहा खरगोश के पास गया।
खरगोश मेरे दोस्त, मैं हाथी से दोस्ती करना चाहता हूँ।
ये तुम क्या कह रहे हो दोस्त? हाथी भला हम जैसों से दोस्ती क्यों करेगा? वैसे भी अगर किसी बात पर वह गुस्सा हुआ तो अपनी सूंड से उठाकर फेंकेगा दूर आसमान में। ऐसे खरगोश ने उसे समझाया, पर चूहे ने अपनी कोशिश जारी रखी। हाथी से बात करने का मौका ढूंढते रहा। यूँ एक दिन हाथी अकेला ही नदी के किनारे खड़ा पानी पी रहा था। वहीं से गुजर रहे चूहे ने हाथी को देखा।
आज हाथी अकेला है, पूछ ही लेता हूँ दोस्ती के लिए।
ऐसा सोचकर चूहा हाथी के पास गया।
हाथी जी, मैं आपसे दोस्ती करना चाहता हूँ।
उसकी बात सुनते ही हाथी ज़ोर से हंस पड़ा। चूहे की समझ में नहीं आया कि हाथी हंसा क्यों।
क्या हुआ हाथी जी, आप हंस क्यों रहे हो? क्या मैंने कुछ गलत कहा है?
तुम्हारी मूर्खता के बारे में सोचकर मुझे हँसी आ रही है। मेरे पैर के छोटे से कांटे जितने हो तुम, भला तुमसे मेरी दोस्ती कैसी?
पर दोस्ती करने में क्या दिक्कत है? तुम जंगल में रहते हो, मैं भी रहता हूँ, इसमें गलत ही क्या है?
इंद्रदेव स्वर्ग में रहते हैं, भट्ट भी वहीं रहते हैं, तो क्या वे दोनों समान हैं?
तुम्हारी पूंछ है, मेरी भी है। तुम्हारे चार पैर हैं, मेरे भी चार पैर है। इसमें तो कोई असमानता नहीं है ना?
ज़्यादा बकवास मत करो, वरना तुम्हें पैरों तले कुचल दूँगा। तुम एक अल्पजीवी हो, तुमसे दोस्ती करूँगा तो मेरी क्या इज़्ज़त रहेगी?
ऐसा कहकर हाथी वहाँ से चला गया। पर चूहे की हाथी के साथ दोस्ती करने की इच्छा कम नहीं हुई। हाथी जहाँ भी जाता, चूहा उसका पीछा किया करता। हाथी भी चोर नज़र से चूहे को देखा करता।
ये चूहा भी पता नहीं क्यों इतनी जिद पकड़े बैठा है। ऐसे पीछे लगा है जैसे मुझसे प्यार करता हो।
यूँ हाथी सोचा करता। एक दिन हाथी जंगल में ऐंठ कर घूम रहा था। यूँ घूमते घूमते उसने ध्यान नहीं दिया और एक शिकार की बिछाए जाल में फंस गया। उसने लाख कोशिश की, पर जाल से खुद को छुड़ा नहीं पा रहा था। जाल बहुत सख्त था, जिस वजह से हाथी उसमें फंसा रहा। हर बीतते पल के साथ हाथी की अपने जीवित रहने की उम्मीद कम हो रही थी।
क्या कोई है जो मुझे बचा सके?
ऐसे मदद की गुहार लगाने लगा, पर वहाँ कोई नहीं आया। हाथी चिल्ला चिल्ला कर आखिरकार थक गया। उस जाल में यूँ फंस कर सहमे बैठे हुए हाथी को चूहे ने देख लिया। चूहा हाथी के पास गया।
दोस्त, तुम भला कैसे इस जाल में फंस गए?
ऐसे चूहे ने हाथी से पूछा। तब हाथी ने सारी बात बताई। बात जानने के बाद चूहा
दोस्त, घबराओ मत, मैं तुम्हें इस जाल से बाहर निकालता हूँ।
ऐसा कहकर चूहा तुरंत अपने निवास स्थान पहुँचा। वहाँ से वो अपने साथी चूहों को लेकर हाथी के पास पहुँचा। सभी चूहों ने मिलकर हाथी के जाल को अपनी दांत से कुतर डाला। हाथी उस जाल से छूट गया था। इस तरह हाथी बच गया।
दोस्त, मैंने तुम्हें बहुत गलत समझा। मैंने तुम्हारी कद से तुम्हारी हैसियत को आंक कर तुम्हारा अपमान किया। तुमने मेरी जान बचाई। आज से हम दोस्त हैं।
हाथी ने ऐसे कहा। उसकी बात सुनकर चूहा खुशी से उछल पड़ा। उस दिन से वे दोनों अच्छे दोस्त बन गए। एक दूसरे के मुसीबत के समय एक दूसरे का साथ देते हुए खुशी से रहने लगे। इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि मुसीबत के समय सच्चा दोस्त ही साथ देता है।